नमस्कार दोस्तो थिंक एंड ट्रैवल में आपका स्वागत है दोस्तो आज मैं आपको आहिंसा इस्तल जो दिल्ली के महरौली में इस्थित बहुत सुन्दर टेंपल है इसके विशे में बताने जा रहा हूँ दोस्तो यह temple का entrance gate है दोस्तो यह temple सन 1910 में बनवाया गया था आइंसा का मतलब है place of peace, place of non-violence अंदर entry करते ही आपको सबसे पहले आपने अपने जो जूते चपल पहने हुए हैं आपको यहाँ पर आपको जमा करने पड़ेंगे उसके बाद ही आप अंदर entry कर सकते हैं दोस्तो यह सिर्डियां सीधा भगवान महावीर जी तक पहुंचती हैं भगवान महावीर जी का statue है वो इस छोटे से पहाड़ पर बना हुआ है लौड महावीर जी का जो statue है वो तेरा फेट 6 इंच मूचा है महावीर जी पदमा सन में बैठे हुए है जो लोटस पोजिशन बोली जाती है यह पत्तर जो है वो ग्रेनाइट का है और statue जो है ग्रेनाइट का बना हुआ है और statue का वजन होगा 17 तन कि दोनों तरव आप देख पारे होंगे शेर बैठे हुए हैं statue बहुत ही सुन्दर लग रहा है देखने में कि दोने में दोना है गारे है ऑंक है वोगा रहाा है ओतकर भी में ठाप दोस्तो टेम्पल के उपर से चारो और करना जारा बहुत ही सुन्दर दिखाई देता है ये टेम्पल कुत्व मिनार आर्केलोजिकल पार्क से कुछ ही दूरी पर है उपर से आप देखेंगे तो कुत्व मिनार को भी सामने देख सकते हैं आप दोस्तो पासी में एक मकबरा भी बना हुआ है यहां से आपको वो साफ साफ दिखाई देता है व्यू की बात करें उपर से चारो और हर्याली हर्याली दिखाई देती है गार्डन भी बहुत सुन्दर बना हुआ है साफ सफाई की बात करें तो यहां करमचारी जगे जगे पर लगे हुए है और साफ सफाई का खासा ध्यान रखा जाता है अगर आप अपना कुछ समय शांती से बिताना चाहते हैं तो इससे अच्छी जगे आपको शायदी मिलेगी यहां बहुत ही कम भीरबाड होती है बहुत ही साफ सफाई है यहां पर और यह एक पीसफुल स्पॉंट है दिल्ली में दोस्तो अगर आप भी इस शांत जगे पर आना चाहते हैं तो जरूर आईए आहिंसा इस्तल अनुवरत मार क्रिस्चिन कलोनी में है यहां का सबसे नीरेश्ट मेट्रो इस्टेसन आपको पढ़ेगा कुतो मिनार येलो लाइन फ्रेंड्स आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को जरूर लाइक करें थैंक यू सो मच क्यों आपको जरूर aşूर साफगराइब करो अगरे क्यों acceptable क्यों आपको जरूर्श जरूर्श आपको जरा इसल डğimizरोंशनको भाइक केzne राओको यूजडको